मूवी की शुरुआत में हम दो ब्रिटिश टूरिस्ट लिज और क्रिस्टी को देखते हैं। ये दोनों पिछले 2 हफ्तों से ऑस्ट्रेलिया के सिडनी शहर में बैकपैकिंग करने के लिए आई हुई थीं। बैकपैकिंग यानी कि एक सस्ता सा टूर जिसमें उन्हें लोगों से लिफ्ट लेते हुए जर्नी करनी है। इन दोनों ने लगभग पूरे ऑस्ट्रेलिया को एक्सप्लोर कर लिया है और वापस जाने से पहले इन्हें सिर्फ वुल्फ क्रीक नेशनल पार्क को जाना ही बाकी रह गया था। यहाँ पर एक बेन नाम का आदमी होता है जो इस जर्नी में उन्हें गाइड कर रहा है। बेन को यहाँ पर एक बेहद ही सस्ते में कार मिलती है, जिसके बाद में वो सभी लोग अपनी आगे की जर्नी के लिए इस कार से निकल जाते हैं। अब लगातार काफी देर तक मजे के साथ में ड्राइविंग करते करते वो तीनों लोग हॉल्स क्रीक नाम की एक जगह पर पहुंचते हैं और जल्द ही यहाँ पर अब रात भी हो जाती है। वो तीनों लोग इसी जगह पर कैंप लगाते हैं और खा पी कर मस्ती करने के बाद में वो सभी यहाँ पर सो जाते हैं। अब अगली सुबह होती है, जिसके बाद में वो तीनों फिर से वुल्फ क्रीक नेशनल पार्क के लिए निकल पड़ते हैं। रास्ते में उन्हें एक कच्चे रास्ते की तरफ जाना था जो एम्यू क्रीक की तरफ जाता है। अब इसी कच्चे रोड को फॉलो करते हुए वो सभी एम्यू क्रीक नाम के एक गैस स्टेशन पर पहुंचते हैं। यहाँ पर रुक के वो लोग कार में फ्यूल भरवाते हैं। लिज और क्रिस्टी अंदर स्टोर में जाकर कुछ खाने पीने के लिए खरीदती हैं। इसी स्टोर में दूसरी साइड तरफ कुछ लोग होते हैं जो लिज और क्रिस्टी को देखकर कुछ गलत कमेंट पास कर रहे थे। वो लोग बेन को भी पास में बुलाकर उन लड़कियों के बारे में कुछ अश्लील बातें करते हैं, लेकिन बेन यहाँ पर समझदारी दिखाते हुए कोई भी बवाल ना खड़ा करके यहाँ से निकल जाता है। यहाँ से निकलने के बाद लगभग 100 किलोमीटर की लगातार ड्राइविंग के बाद में वह सभी लोग आखिरकार वुल्फ क्रीक पहुंच जाते हैं। इस जगह पर एक बड़ा उल्का पिंड गिरने के कारण यहाँ पर एक विशाल गड्ढा बन गया था। उस बड़े से गड्ढे को देखने के लिए तीनों लोग काफी देर तक पैदल चलने के बाद में आखिरकार वो लोग गोले के टॉप पर पहुंच जाते हैं, जिसके बाद यहाँ से उन्हें ये बड़ा सा गड्ढा साफ साफ दिखाई देता है। इस जगह पर आने के बाद में वो तीनों लोग काफी खुश होते हैं, जिसके बाद में वो लोग यहाँ पर एंजॉय करते हैं। अब इस व्यू का मजा लेने के बाद में जब वो तीनों वापस हॉल्स क्रीक के जाने के लिए अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ते हैं, तभी लिज नोटिस करती है कि उसकी घड़ी ने काम करना बंद कर दिया है। यही सेम हाल बेन और क्रिस्टी की घड़ी का भी था, जो कि काफी अजीब सी बात है। बेन को लगता है कि शायद यहाँ की मैग्नेटिक फील्ड की वजह से ऐसा हो रहा है। इधर इनकी गाड़ी भी स्टार्ट नहीं हो रही थी, जिससे तीनों लोग काफी टेंशन में आ जाते हैं। बेन गाड़ी को ठीक करने की कोशिश करता है, पर उसे जल्दी ही पता चल जाता है कि इस गाड़ी को ठीक करना उसके बस की बात नहीं है। अब क्योंकि गाड़ी खराब हो चुकी थी और रात भी काफी ज्यादा हो गई है, इसीलिए तीनों लोग गाड़ी में रुककर सुबह होने का इंतजार करने लगते हैं। अब काफी देर इंतजार करने के बाद में लिज की जब आंख लगने वाली ही थी कि तभी उसके सामने से उसे काफी तेज रोशनी आती हुई दिखाई देती है। इसे देखकर वो सभी लोग हैरान होते हैं। बेन को इसे देखकर लगता है कि शायद ये कोई स्पेसशिप है, मगर ये एक वैन होती है जो उन्हीं की तरफ आ रही है। इस वैन से अंदर एक आदमी बाहर निकलता है जिसका नाम मिक टेलर है। वो इनसे पूछता है कि इतनी रात को तुम सब लोग यहाँ पर क्या कर रहे हो। अब बेन मिक को बताता है कि उसकी गाड़ी बंद पड़ गई है। मिक अब यहाँ पर बेन की गाड़ी को रिपेयर करने की कोशिश करता है, पर उसके पास इस वक्त रिपेयरिंग करने के लिए टूल्स नहीं थे। जिसके बाद में वो बेन से कहता है कि तुम सभी लोग मेरे कैंप पर चलो, वहाँ पर तुम्हारी गाड़ी भी ठीक हो जाएगी और तुम सभी लोग रेस्ट भी कर लेना। इस जगह पर देर रात तक रुकना तुम सभी लोगों के लिए ठीक नहीं है। अब यहाँ पर बेन तो मान जाता है, पर लिज मिक जैसे एक अनजान आदमी के साथ में जाने से थोड़ी हिचक रही होती है, लेकिन क्रिस्टी के कहने पर वो भी जाने के लिए राजी हो जाती है।
मिक बेन की गाड़ी जिसमें बेन, लिजी और क्रिस्टी बैठे हुए थे, उस गाड़ी को रस्सी के सहारे अपने वैन से बांधकर अपने कैंप की तरफ निकल पड़ता है। रास्ते में घबराहट तो बेन को भी हो रही थी, पर उसके पास मिक पर भरोसा करने के सिवाय और दूसरा कोई चारा नहीं था। इधर क्रिस्टी इसलिए घबराई हुई थी क्योंकि मिक बिना रुके पिछले 3 घंटों से साउथ की तरफ ड्राइव किए जा रहा था, जबकि उसने बेन से कहा था कि उसका कैंप सिर्फ कुछ ही किलोमीटर की दूरी पर है। अब कुछ देर बाद फाइनली सभी लोग कैंप पर पहुंच जाते हैं, जो कि बेसिकली एक सुनसान माइनिंग साइट थी। तीनों लोग काफी थक चुके थे और जल्दी से आराम करना चाहते थे। मिक पीने के लिए सभी लोगों को पानी देता है और इसके बाद में वो बेन की गाड़ी को ठीक करने में लग जाता है। अब यहाँ पर इस पानी को पीने के बाद में ये तीनों लोग बेहोश हो जाते हैं। अब काफी समय बाद में जब लिज की आंख खुलती है तो अपने आप को बंधा हुआ पाती है। उसके फ्रेंड्स भी उसके साथ में नहीं होते हैं। तभी लिज की नजर पास में ही पड़े एक कांच के टुकड़े पर पड़ती है और उसी टुकड़े की मदद से वो अपने हाथों को खोलने की कोशिश करती है, जिससे कुछ ही समय बाद में वो अपने हाथों को खोलने में कामयाब हो जाती है। अब लिज उस सेट से निकलकर बेन और क्रिस्टी को ढूंढने लगती है। यहाँ पर उसकी नजर बेन की गाड़ी पर पड़ती है। तब उसे पता चलता है कि मिक ने बेन की गाड़ी के पुर्जे पुर्जे अलग कर दिए हैं। लिज अब गाड़ी को छोड़ के क्रिस्टी की तलाश में आगे बढ़ती है, जिससे उसे तभी क्रिस्टी के चिल्लाने की आवाज सुनाई देती है, जिससे वो अब और भी डर जाती है। उस आवाज को फॉलो करते हुए लिज एक दूसरे गैराज में पहुंचती है, जहां मिक क्रिस्टी के साथ हैवानियत की सारी हदें बड़ी बेरहमी के साथ पार कर रहा था। लिज यहाँ पर एक होल से चिपक कर सब कुछ देख रही होती है, पर उसके पास में छुपकर इंतजार करने की जगह और कोई दूसरा रास्ता भी नहीं था। मिक का अब यहाँ पर ध्यान भटकाने के लिए लिज बेन की गाड़ी में आग लगा देती है, जिससे कि एक बड़ा धमाका होता है। धमाके की आवाज सुनकर मिक गैराज के बाहर निकलता है और मौका देखकर लिज क्रिस्टी के पास में उसे बचाने के लिए गैराज के अंदर चली जाती है। क्रिस्टी के मुंह पर लगी पट्टी को खोलते वक्त लिज बेन के बारे में पूछती है, पर क्रिस्टी को बेन के बारे में कुछ भी पता नहीं था। इधर आग बुझाकर मिक भी वापस आ रहा था, इसीलिए लिज तुरंत एक कोने में छिप जाती है। मिक अब यहाँ पर आते ही फिर से क्रिस्टी को टॉर्चर करने लगता है। तभी लिज पीछे से मिक की स्नाइपर राइफल लेकर उसके सामने आ जाती है। मिक थोड़ी देर के लिए तो घबरा जाता है, पर लिज के कांपते हुए हाथों को देखकर उसे समझने में देरी नहीं लगती है कि लिज को गन चलाना नहीं आता है। मिक अब लिज की तरफ बढ़ता है और घबराई हुई लिज के हाथों से ट्रिगर दब जाता है। बुलेट मिक के गले को छूते हुए निकल गई थी, जिससे मिक बेहोश हो जाता है। उसे बेहोश देखकर अब जल्दी से लिज क्रिस्टी के हाथों को खोल देती है और फिर दोनों मिक की वैन में बैठकर बेन को ढूंढने के लिए निकल जाते हैं। इससे पहले कि दोनों लोग वहां से निकल पाते, मिक अपनी शॉटगन लेकर उन दोनों की तरफ फायर करने लगता है, पर जैसे तैसे करके लिज और क्रिस्टी वहां से निकलने में कामयाब हो जाती हैं। लेकिन यहाँ पर मिक भी हार मानने वालों में से नहीं है, वो भी उन दोनों का पीछा करने लगता है। अब दोनों लोग वहां से निकल चुके थे, पर यहाँ से निकलने का रास्ता ना तो लिज को पता था और ना ही क्रिस्टी को। यहाँ से जाने का रास्ता सिर्फ बेन को पता है, जो कि इस समय लापता है। अंधाधुंध गाड़ी चलाते हुए लिज एक खाई की चोटी पर पहुंच जाती है। अब क्योंकि मिक भी पीछा करते हुए उनकी ही तरफ आ रहा था, इसीलिए लिज एक आइडिया लगाती है। वो गाड़ी को खाई में ढकेल देती है और खुद क्रिस्टी के साथ में एक टीले के पीछे छिप जाती है।
ताकि मिक को लगे कि गाड़ी के साथ साथ खाई में गिरकर उन दोनों लोगों की मौत हो गई हो। अब यहाँ पर लिज का ये प्लान काम कर जाता है और इसे देखने के बाद मिक यहाँ से चला जाता है। फिर जैसे तैसे करके दोनों लोग पहाड़ की चोटी से नीचे उतरती हैं, जहाँ पर उन्हें पता चलता है कि गाड़ी पूरी तरह से कबाड़ में तब्दील हो चुकी है। अब यहाँ से आगे जाने के लिए उन दोनों को एक कार की सख्त जरूरत है, इसीलिए लिज फैसला करती है कि वो वापस मिक के गैराज से एक कार लेने के लिए जाएगी। ये सुनकर क्रिस्टी बेहद ही घबरा जाती है क्योंकि वो दोबारा मिक के हाथों नहीं चढ़ना चाहती थी। तब लिज कहती है कि तुम मेरा यहाँ पर कुछ समय वेट करना, अगर मैं यहाँ पर कुछ देर के अंदर वापस नहीं आई तो तुम नॉर्थ की तरफ चली जाना, जहाँ पर कुछ देर चलने के बाद में तुम्हें हाईवे मिल जाएगा। लेकिन फिर भी क्रिस्टी ये बात नहीं मानती है, जिसके बाद लिज के काफी समझाने के बाद में वो आखिरकार मान जाती है। लिज अब वापस मिक के गैराज में पहुंचती है, जिसे अच्छे से एक्सप्लोर करने पर उसे कई सारे आइडेंटिटी डॉक्यूमेंट्स, ड्राइविंग लाइसेंस और पासपोर्ट भी मिलते हैं। ये सभी डॉक्यूमेंट्स उन टूरिस्ट के थे जो लापता हो चुके थे और उन्हें लापता करने वाला और कोई नहीं बल्कि मिक ही था। तभी एक दूसरे कोने में लिज को वीडियो कैमरों का एक ढेर नजर आता है, जिसमें उन टूरिस्ट की वीडियो थी जिनकी मदद करने के बाद में मिक ने उन्हें मार डाला। उन्हीं सारे कैमरों में यहाँ पर बेन का भी एक कैमरा था, जिसकी वीडियो देखने पर लिज को उसमें मिक की वैन नजर आती है और वो समझ जाती है कि मिक शुरू से ही उनका पीछा कर रहा था। इससे पहले की बात और भी ज्यादा गंभीर होती, लिज एक चाबी का गुच्छा लेकर वहां पर मौजूद सभी गाड़ियों को स्टार्ट करने की कोशिश करने लगती है। थोड़ी ही देर की मशक्कत करने के बाद में आखिरकार एक गाड़ी चालू हो जाती है, जिसकी वजह से लिज काफी खुश होती है। पर उसकी यहाँ पर यह खुशी अब जल्दी एक गम में बदल जाती है जब उसे पता चलता है कि उसकी गाड़ी की पिछली सीट पर मिक बैठकर हंस रहा है। मिक अब यहाँ पर लिज की पीठ में चाकू घुसाकर उसे घायल कर देता है। लिज यहाँ से भागने की कोशिश करती है, पर मिक लगातार उस पर चाकू से हमला करते हुए उसे बहुत ही बुरी तरीके से घायल कर देता है, जिससे लिज अब यहाँ पर लगभग अधमरी हो जाती है। अब लिज को मरने के लिए छोड़कर मिक क्रिस्टी की तलाश में निकल पड़ता है। इधर अब लिज को गए हुए आधे घंटे से भी ज्यादा हो चुका था, इसीलिए क्रिस्टी बिना पीछे मुड़े हाईवे की तरफ भागने लगती है। भागते भागते उसे सुबह हो चुकी थी, पर उसे रास्ते में एक भी गाड़ी गुजरती नहीं दिखाई देती है। अब भागते हुए थक कर क्रिस्टी हाईवे के बीच में बैठ जाती है, जहां कुछ देर बाद में एक बूढ़ा आदमी अपनी गाड़ी लिए हुए उस रास्ते से गुजर रहा होता है। उस आदमी को रोकते हुए क्रिस्टी अपनी दास्तां सुनाती है, जिसके बाद में वो आदमी उसकी मदद करने के लिए राजी हो जाता है। क्रिस्टी को अपनी गाड़ी में बिठाकर वो आदमी उसके लिए पानी की बोतल लेने के लिए गाड़ी की डिग्गी खोलने के लिए पीछे जाता है। इससे पहले कि वो आदमी क्रिस्टी को पानी की बोतल दे पाता, मिक अपनी स्नाइपर राइफल की मदद से उस बूढ़े आदमी को शूट करके मार देता है। ये देखकर अब क्रिस्टी खुद ही इस कार को ड्राइव करते हुए वहां से भागने की कोशिश करती है, पर मिक भी इधर अपनी गाड़ी से उसका पीछा करने लगता है। मिक अपनी गाड़ी की रफ्तार को तेज करते हुए उसे क्रिस्टी के पास ले आता है, पर क्रिस्टी मिक की गाड़ी को टक्कर मारकर उसे डिसबैलेंस कर देती है। मिक की गाड़ी अब रास्ते से उतरकर साइड में रुक जाती है। इस वजह से क्रिस्टी को लग रहा था कि वो फाइनली अपनी जान बचाने में कामयाब हो चुकी है और वो अब हंसते हुए ड्राइव करने लगती है। पर तभी मिक अपनी स्नाइपर राइफल से शूट करके क्रिस्टी की गाड़ी को पंक्चर कर देता है और क्रिस्टी की गाड़ी का एक्सीडेंट हो जाता है। क्रिस्टी अब गाड़ी से निकलकर भागने की कोशिश करती है, पर मिक उसके पास में आकर उसे शूट कर देता है। अब वो क्रिस्टी की लाश को लेकर उस बूढ़े आदमी की लाश के साथ में डिग्गी में डालकर उस गाड़ी को आग के हवाले कर देता है। अब इस तरफ दूसरे सीन में हमें बेन को बंधा हुआ दिखाया जाता है, जो अपनी मौत के आने का इंतजार कर रहा था।
कुछ खूंखार कुत्ते भी बेन के मांस को खाने के लिए काफी बेताब हो रहे थे, पर तभी काफी कोशिश करने के बाद में बेन वहां से जिंदा बचकर भागने में कामयाब हो जाता है। बेन को रास्ता मालूम था और वो जल्दी से हाईवे तक पहुंच जाता है, पर 2 दिनों से भूखा और प्यासा होने के कारण उसे चक्कर आ जाता है और वो बेहोश होकर वहीं रास्ते के किनारे गिर जाता है। थोड़ी देर बाद उस रास्ते से एक टूरिस्ट कपल गुजर रहे थे जिनकी नजर बेन पर पड़ती है। वो तुरंत बेन को उठाकर अपनी गाड़ी में ले जाते हैं। अब अगले सीन में हम देखते हैं कि बेन को एयरलिफ्ट करके सिडनी में ले जाया जाता है, जहां उसका हॉस्पिटल में इलाज चल रहा है। बेन के कहने पर पुलिस लिज और क्रिस्टी का पता लगाने के लिए वापस वुल्फ क्रीक जाते हैं, लेकिन एग्जैक्ट लोकेशन का पता न होने की वजह से पुलिस के हाथों वहां पर कुछ भी नहीं लग पाता है। बेन के ठीक होने के बाद अगले 4 महीनों तक उसे कड़ी पूछताछ की जाती है, जिसके बाद उसे फाइनली रिहा कर दिया जाता है। आज बेन अभी भी जिंदा है और अपनी फैमिली के साथ में सिडनी में रह रहा है। और आपने ये जो स्टोरी सुनी है वो एक सच्ची घटना पर आधारित है। इसी के साथ में यहीं पर मूवी का एंड होता है। सो दोस्तों, ये थी 2005 की एक सच्ची घटना पर आधारित मूवी जिसका नाम है वुल्फ क्रीक। वुल्फ क्रीक के सेकंड पार्ट का एक्सप्लेनेशन भी हमारे चैनल पर अवेलेबल है। अगर आप लोग उस वीडियो को देखना चाहते हैं तो लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अगर आप लोग को ये मूवी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर अगर आप लोग नए हो तो सब्सक्राइब करिएगा। आज की वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।